बिल्कुल
एक दिन का उत्सव, एक दिन का लंगर, एक दिन की फूलमाला, एक दिन का टीवी का जश्न, उससे क्या तो रैदास जी की आत्मा को शांति मिलेगी, है, और क्या दलित का भला होगा? ये जरूर हो सकता है कि इतवार को जो वोट पड़ना है उसमें कुछ फर्क हो जाए, ऊंच नीच नहीं।
बिल्कुल ठीक बात है। गौतम राणे जी हमारे पुराने मित्र हैं और उनको मैं बहुत गौर से सुन रहा था।
जी।
निश्चित रूप से इस बात से मैं सहमत हूं कि कहीं एक दिन का जश्न करके हम वो चीजें पा नहीं सकते जिस चीज की जरूरत उत्तर प्रदेश और पूरे हिंदुस्तान को है। अगर पिछले पांच सालों में क्या कुछ हुआ, और मुझे लगता है गौतम राणे जी पढ़ने लिखने वाले व्यक्ति हैं, अच्छी तरीके से जानते हैं, और हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी पूरे पांच सालों में हर साल क्या पांच सालों में किया, क्या हमने वादा किया दो सौ बारह किस तरीके के हमारे संकल्प थे, क्या हमने पूरे किए, किस साल पूरे किए, इसका पूरा खाका सबके सामने रखा और गौतम राणे जी ने भी इसको जरूर देखा होगा। निश्चित रूप से आपकी बात से मैं पूरी तरीके से सहमत हूं कि जो वंचित तबका है उसमें सबसे ज्यादा दलित हैं और कोरोना पीरियड में सबसे ज्यादा उनको जरूरत थी। हमने जो काम किया पिछले पांच सालों में, उसमें अगर हमने पंद्रह करोड़ लोगों को राशन फ्री दिया है दो साल तक लगातार, तो निश्चित रूप से बहुत सारे दलितों की चिंता हमारे मन में थी। अगर हमने मकान दिया है, हमने घरों में घरों में घरों को बिजली दी है, गरीबों को गैस दिया है, तो कहीं ना कहीं हमारे मन में ये चिंता थी कि जो वंचित तबका है वो ऊपर आना चाहिए।
ठीक ठीक आलोक जी, ठीक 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 ठीक, मैं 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 एक टिप्पणी मैं एक टिप्पणी समाजवादी पार्टी से भी ले लूं इस पर, ठीक बात है, लेकिन मैं हमेशा एक बात को लेके खुद को शर्मसार महसूस करता हूं।
पहली चीज उसकी आर्थिक स्थितियां अगर सक्षम, अगर वो आर्थिक आर्थिक तौर पे।
अनाज दिया अच्छा किया, मैं तो उस तरह का व्यक्ति हूं, मानता हूं सब दानों में बड़ा है अन्नदान, जिससे प्राण रक्षा होती है तत्काल, बाकी सब चीजें बाद में। लेकिन मैं इस बात से शर्मिंदा होता हूं कि आजादी के पचहत्तर साल होने जा रहे, देश में 80 करोड़ से ज्यादा लोग ऐसे, और मेरे प्रदेश में 15 करोड़ लोग ऐसे थे जिनको सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान से राशन दे के जिंदा रखना पड़ा। तब सवाल नहीं उठेगा हमने पचहत्तर साल में कितनी प्रगति की? ऐसी परिस्थिति बन गई। तेईस चौबीस करोड़ की कुल आबादी उत्तर प्रदेश की, ये मैं बता रहा हूं, जब नई जनसंख्या जनगणना हो जाए तब ये रिजल्ट आएगा, पुरानी का तो आंकड़ा ही दूसरा है, पच्चीस करोड़ मैक्सिमम, पच्चीस में पंद्रह झोला उठा के चल रहे हैं। मैं तो शर्मिंदा होता हूं, आप लोग नहीं हो, आप लोगों को मुबारक। मैं उन लोगों के प्रति मेरी सहानुभूति है, मेरी आंख नम होती है उनके कष्ट देखकर, लेकिन मुझे इस बात से क्रोध भी आता है कि इस उत्तर प्रदेश ने इतने बड़े बड़े राजनेताओं को देखा, इतनी सरकारों को देखा, आजादी का इतना लंबा वक्त बीत गया, उसके बाद भी ये हाथ में झोला लेके राशन की दुकान से पांच किलो गेहूं लाने के बाद रोटी बने।
और छाती सब लोग ठोक रहे हो, जिसे देखो सो एवरेस्ट पे खड़ा होकर झंडा फहरा रहा है, उससे नीचे उतरने को तैयार नहीं, भाषण ठोके पड़े सब। क्या ये एक आंकड़ा ही हम सबके लिए साझी शर्मिंदगी का कारण नहीं होना चाहिए? होना चाहिए, सामूहिक शर्मिंदगी के कारण होना चाहिए। सरकारों ने किया, उनका अभिनंदन, उनकी ज़िम्मेदारी थी कि उस विकट परिस्थिति में अवाम ज़िंदा रहे। लेकिन सोचिए 80 करोड़ लोग, 80 करोड़ लोगों को 19 महीना, 20 महीना, 24 महीना जो भी हो, आंकड़े कहते हैं कि राशन दिया तो वो ज़िंदा रहे। ऐसी परिस्थिति अच्छी है क्या? के बी त्रिपाठी, आपकी पार्टी ने भी बहुत लंबा शासन किया, सबसे लंबा शासन आप ही की पार्टी ने किया, बाकी सब तो फुटकर हैं अभी भी। ठीक, आप लोग कभी एकांत में बैठकर इस पर अपनी आँख गीली नहीं करते कि 75 साल होने जा रहे आजादी के और हम 80 करोड़ लोगों को ज़िंदा तब रख पाए जब उनको झोले में आ, मोटा अनाज दिया, और आप लोग दे भाषण दे भाषण झाड़ रहे हो, जहाज़ में उड़ रहे हो। त्रिपाठी जी
जी। निश्चित तौर पर अमिताभ जी आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं।
नहीं, मैं तो ठीक है, आप लोगों को शर्मिंदगी हुई कभी कि नहीं?
2014 तक हंगर इंडेक्स में इसीलिए कांग्रेस ने काम किया और 2014 की जो स्थिति थी और आज हंगर इंडेक्स में जो स्थिति है उस अंतर को देखते
अरे चौदह सत्रह नहीं महाराज, शर्मिंदा हो कि नहीं ये बताओ पहले। चौदह सत्रह के भेद में मत पड़ो, मैं फिर पूरी बहस को दूसरी दिशा में लिए जाऊँगा।
अमिताभ जी, कांग्रेस पार्टी ने हमेशा दलितों के लिए, गरीबों के लिए काम किया।
अरे कुछ नहीं। अच्छा, जब कांग्रेस नहीं थी तो पूरा भारत भूखों मर गया था क्या? अजब मजाक करते हो आप, कांग्रेस कब बनी? उससे पहले भारत नहीं था क्या?
निश्चित तौर पर आज़ादी से पहले जो आज़ादी से पहले जो अकाल पड़ते थे, 25-25 लाख लोग मरे हैं, इतिहास के वो तथ्य।
अरे हर बार अकाल नहीं पड़ता था भाई, आप पढ़िए, हर बार अकाल पड़ता था क्या? तब तो भारत खत्म ही हो जाता।
आज़ादी के बाद तक अकाल की स्थिति नहीं।
गजब बात कर रहे हैं। नहीं, ये सब कुछ नहीं। आपने 40-45 साल शासन किया, आपको शर्मिंदगी है कि नहीं? पहले तो ये बताओ कि आज ये स्थिति 80 करोड़ लोग तब ज़िंदा रह पाए जब उनको राशन की दुकान से गेहूँ चावल तुलवा के लाना पड़ा मुफ़्त। इतना ज़्यादा विकास कर दिया आप सब लोगों ने मिलके।
अमिताभ जी बिल्कुल।
संत रैदास ऊपर से देख रहे होंगे तो रो रहे होंगे आंसुओं से। शर्मिंदगी है आप शासन करने वाली पार्टियों को कि नहीं? उसमें तीसरा मोर्चा, उसमें भाजपा और सबसे ज़्यादा कांग्रेस। बाकी को 15-15 मिनट रोना चाहिए तो कांग्रेस को एक घंटा शर्मिंद पश्चाताप में रोना चाहिए।